हेलो हेलो दोस्तों यह हमने कल बना लिया था यहां तक आपको मालूमी है जो लोग बना रहे हैं साथ में और आज हम इसके आगे बनाएंगे आज हम ट्राइ करेंगे कि मुकुट वाला पार्ट और हेयर्स का पार्ट आज हम कम्प्लीट कर लें तो सबसे पहले मैं नीडेबल इरेजर के साथ लाइट लाइट हाथ होसे इसको इरेज कर लेती हूं और मिलते हूं आपको आउटलाइन्स करके अब्धी हम मुकुट के ऊपर यह जो फूलों की माला लगी हुए यह बनाएंगे तो उसके लिए मैं पहले यह वाला फलार बनाऊंगी यह थोड़ा सा और मेरे ख्याल से यह इजी होने वाला है काम वाइट कलर के साथ नीचे का बनाएंगे और यहां पर इनको आपस में मिक्स करतेंगे और सिमिलर्ली हम बागी के भी दोनों पैटल्स बना लेंगे अब मैं लूँगी ग्रीन कलर और इसके साथ मैं यह नीचे के चीज़े बनाऊंगी जिसमें हमारा फ्लार लगा हुआ है अभी मैं यह डाक वाला ग्रीन लूँगी और इसके साथ जिलो नीचे के डाक पैटल्स हैं वो बनाऊंगी इसके उपर वाइट पैंसिल से हाइलाइट्स बनाते हैं नाव पिंक कलर के साथ बनाते हैं भी लाइट वाला पिंक लिया है पिंक लाइट वाला पिंक लाइट्स बनाते हैं पिंक लाइट्स बनाते हैं अब जहां पे हमको डैप चाहिए वहां पे हम ब्लैक कलर लेंगे और उसके साथ बिल्कुल हलकी हलकी हाथों से आसे श्ट्रॉप करके लिए जगां यहां पिंक लाइट्स बर्सक लोग साथे श्राव पार लाइट्स पेर नेसे जाएट्सिंज नेक सब्राइट कलर लाइट है वहां पे जरूरत था कि यहां आप यहां लाइट यहां पे तो बनाते लाइं को अ बाउन कलर यूज़ कर सकते हैं पिंक में और यालो में ठीक हैं तो वह करते हैं अब है मुकुट इस पिक्चर में अच्छे से क्लियर से नहीं दिख रहा है क्योंकि उपर से जो यह क्रॉप्ट है पिक्चर इसलिए मैंने इसके इसी वाली इसी कॉस्ट्यूम वाली दूसरी पिक्चर रखी विए अपने फोन में इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी तो इससे देखकर हम यह वाली ड्रॉइंग में इस पोट्रेट में हम मुकुट बनाएंगे तो सबसे पहले तो यह वाला पार्ट बनाते हैं जो नीचे का है यह ग्रे से कलर का है लेकिन इसमें थोड़ी से ग्रीन टिन टारी है तो ग्रे और ग्रीन को मिक्स करके हम यह वाला पार्ट और यह वाला पार्ट अप्टेन करेंगे कर दो कर दो अब यहां पर यह ग्रीन वाला पॉश्चन डोर करना है हमने इसमें भी लाइट और डाक दो कलर्स हम को चाहिए यह सही रहेंगे लाइट भी है इसमें और डाक भी है बुरुस्टो के ही कलर्स अभी मैं यूज़ करें हूं इसमें क्योंकि मेरे पास इसकी शेड्स में हैं नह क्रीजमा क्लरम नहीं है तो यह सारे डश ग्रो चाहिए है झाल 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 मुकुट अल्मुस्ट बन क्या है ये माला रहती है बनानी जो लगी है मुकुट पर और पंक रहता है अब हम बनाएंगे मोर पंक मुकुट का पार्ट सारा कतम हो गया है अब हम हेर्स बनाएंगे और हेर्स बनाने के लिए पहले हमको ये इरिंग्स बनाने पड़ेंगे तो सबसे पहले इरिंग्स बनाएंगे फिर हेर्स अब हम बनाएंगे मोर पंक रहता है तो यहां तक हमने बना लिया है बाकी का हम बनाएंगे नेक्स्ट वीडियो में थोड़ा सा ही पार्ट रह गया है पशाख और नेक्लेस बाकी का पार्ट हो गया है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप इतना बनाएंगे बाबाई झाल झाल सो γें